नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं banknifty का चार्ट। उसमें जो ये कैंडल बनी है ये इनडिसीजन कैंडल है, मतलब कि बायर ने अप ले जाने का ट्राई किया और सेलर ने फिर पुश करके नीचे लाया, और सेलर ने पुश किया तो बायर ने फिर अपर, मतलब कि ओपन और क्लोज नियर है उसमें, तो इनडिसीजन कैंडल है। तो अभी अपने चले जाते हैं 50 मिनट के चार्ट में। ये banknifty का 50 मिनट का चार्ट है। banknifty इसी चैनल में के अंदर ट्रेड कर रही है। अगर उस चैनल को ब्रेक करती है और इधर से ये ब्रेक होता है तो ये इतने तक आ सकती है। अगर ब्रेक होती है तो 45,000 ब्रेक होता है तो। अभी अपने देखते हैं कि banknifty कहाँ पे ओपन होती है तो उसकी क्या क्या बाइंग या सेल कर सकते हैं वो देखते हैं। अगर समझो कि banknifty इधर ओपन हुई, गैप अप ओपन हुई इधर 45,500 के ऊपर, उसको क्रॉस नहीं कर रहा है तो फिर ये banknifty इतने तक आ सकती है 45,300 के आसपास। फिर उसको भी ब्रेक करें तो इतने तक आ सकती है nifty इस लेवल पे जो है 45,170। अगर उसको भी ब्रेक करें तो ये लेवल देखने को मिल सकते हैं 44,900 के आसपास। और उसको भी अगर ब्रेक करें तो उसके नेक्स्ट लेवल हो गए 44,670 के आसपास। अगर ये चैनल ब्रेक होती है तो banknifty मतलब एक दिन में नहीं पर एक दो ट्रेडिंग में इतने तक आ सकती है इस लेवल पे जो है 44,370 के आसपास। समझो कि bank Nifty gap down open हुई, इसके नीचे, तो banknifty नीचे की तरफ ही आएगी। अप हुई और उसको ब्रेक करती है तो फिर ये लेवल देखने को मिलेंगे 45,627, ये रेजिस्टेंट है। फिर उसको ब्रेक करेगी तो banknifty इतने तक आएगी, 46,000 से 45,800 के आसपास आएगी। तो ये है banknifty के लेवल। देखने का रहेगा कि HDFC bank क्या कर रही है। अगर HDFC bank ये ब्रेक कर देता है और फिर नीचे की तरफ मूवमेंट देता है तो banknifty बेरिश हो जाएगी। तो आप banknifty के साथ साथ HDFC को भी देखते रहिए। nifty भी ऐसे ही एक चैनल में ट्रेड कर रही है, बट इधर से उसने ये चैनल को ब्रेक किया हुआ है। 19,350 से 19,300 उसको ब्रेक कर दिए तो nifty के नेक्स्ट लेवल हो गए 19,250, उसके बाद के लेवल हो गए 19,170। अगर उसको ब्रेक करें फिर banknifty 19,000 के आसपास आ सकती है। एक गैप डाउन ओपन होती है और उसको ब्रेक नहीं कर रही है, उसके बाद के लेवल है। अगर ये गैप अप ओपन होती है इधर 19,427 के आसपास और उसको ब्रेक नहीं कर रही है तो उसके नेक्स्ट लेवल ये हो गए 19,350 और ये आप देख रहे हैं ये उसका की लेवल होगा। अगर उसको ब्रेक करके उसको भी ब्रेक करें तो फिर उसके लेवल 19,300 पहले आएगा, फिर उसको ब्रेक करता है तो फिर ये लेवल आएगी। अगर ऊपर nifty निकलती है तो ऊपर के लेवल ये आप देख सकते हैं 19,460 के आसपास और 19,525 ये ब्रेक होते हैं। तो nifty की रेंज की बात की जाए तो 19,000 से 19,500। ये था nifty और banknifty का एनालिसिस। कल फिर मिलेंगे नए एनालिसिस के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।